नमस्कार दोस्तों, देश में एंटी पेपर लीक कानून पारित हो गया है। अब आप जब भी एग्ज़ाम देने जाएंगे आपको सतर्कता बरतनी होगी। भले ही आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं एक आइडियल स्टूडेंट की तरह, आप भ्रष्टाचार नहीं करने जा रहे हैं, आप पेपर लीक में शामिल नहीं होने जा रहे हैं, आप अपनी जो लेवल है, आप में जो क्वालिटी है उसके अनुसार आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, फिर भी आप इसमें फंस ना जाएं। आपको क्या-क्या सतर्कता बरतनी है इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले एंटी पेपर लीक कानून क्यों पारित हुआ आपको मालूम है, क्योंकि देश में कई सारी जो पेपर लीक की घटनाएं हैं वो यहाँ पे उजागर हुई हैं। हालांकि इस पेपर लीक की हम बात करें तो आपको रिसेंटली कई सारे पेपर लीक आपको देखने को मिले हैं, मगर ये फरवरी 2024 में ही ये बिल आ गया था और अब इसे पारित कर दिया गया है। ठीक है, तो अब इस बिल में क्या है, तो इसमें क्या है बेसिकली कई सारी लिस्ट है, मैं आपको लिस्ट भी दिखाऊंगा, मगर पहले मैं हम बेसिक पे चर्चा करते हैं। देखिए, दो तरह के लोग होंगे, एक तो यहाँ पे कैंडिडेट होंगे जो एग्ज़ाम दे रहे हैं, दूसरी तरफ वो होंगे जिसे हम बेसिकली आम भाषा में सेटर बोलते हैं, मतलब जो सेट कर देते हैं, मतलब कि माफिया जिसे हम कहते हैं। ठीक है, जिसमें कई लोगों को शामिल करके वो पैसे लेकर पूरा जो सिस्टम है उसको हैक कर लेते हैं। आप इस तरह से समझिए। तो दो तरह के लोग होंगे। तो जो कैंडिडेट यहाँ पे होंगे उनके लिए यहाँ पे यदि वो कैंडिडेट कुछ गलतियाँ करते हैं, कौन-कौन सी गलतियाँ मैं आपको लिस्ट दिखाऊंगा, तो इसमें बेसिकली उनको 3 से 5 साल तक की जो है सज़ा होने वाली है, 10 लाख का जुर्माना लगाया जाएगा। अब ये जो 3 साल से 5 साल की सज़ा होगी ये गैर जमानती होगी, मतलब आपको बेल नहीं मिलेगा, पहली चीज़। यदि हम बात करें यहाँ पे यदि कोई सिटर है, ठीक है, तो यहाँ पे वो माफिया के लिए यदि संगठित अपराध कर रहा है तो इसमें 5 से 10 साल की सज़ा होगी और 1 करोड़ रुपए का जुर्माना का प्रावधान यहाँ पे किया गया है। अब यहाँ पे लिस्ट पे चर्चा कर लेते हैं क्या-क्या चीज़ें हैं यहाँ पे। देखिए, एक तो प्रश्न पत्र आप यदि लीक कर रहे हैं उस कंडीशन में आपको सज़ा हो सकती है। दूसरी, आंसर की या पेपर लीक में दूसरों के साथ आपकी कोई मिलीभगत है, ठीक है, आप एग्ज़ाम नहीं दे रहे मगर आप उनसे जुड़े हुए हैं, कहीं आपको जो है क्वेश्चन पेपर चला गया है, आप इसकी जानकारी आयोग को नहीं दे रहे हैं उस कंडीशन में। दूसरा, बिना अधिकार प्रश्न पत्र या ओएमआर जो सीट है उसको देखने या अपने पास आपने रख लिया है तो भी आप फंस सकते हैं। चौथी चीज़, परीक्षा के दौरान यदि आप मान लीजिए किसी को आगे पीछे बता रहे हैं, कई बार होता है ना कि दोस्त दोस्ती के चक्कर में हम लोग बताने लगते हैं, ये गलती बिल्कुल ना करें। पांचवी चीज़, परीक्षा में कैंडिडेट को किसी भी तरह से डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से उत्तर लिखने में मदद करने पर, ठीक है, तो बिल्कुल आपको मदद नहीं करने हैं, आपको इस प्रकार की चीज़ें नहीं करनी है। अगली चीज़, छठी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें आंसर सीट या ओएमआर सीट में कोई भी आपने गड़बड़ी कर दी है, फाड़ दिया, किसी प्रकार की कोई गड़बड़ी आप ना करें, इस पर ध्यान रखेंगे आप। बिना अधिकार या बिना किसी बोनाफाइड एरर के असेसमेंट में कोई हेरफेर जो है हेरफेर करने पर।
उसके बाद अगली जो पॉइंट है वो है किसी भी परीक्षा के लिए केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित जो मानक है, स्टैंडर्ड है, उसको अनदेखी ना करें। मान लीजिए स्टैंडर्ड में लिखा गया कि आपको घड़ी नहीं ले जानी, आप घड़ी लेके चले गए हैं, इस तरह की गलती अब ना करें, ठीक है। अब इसमें कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। अगली चीज़, किसी भी ऐसे दस्तावेज से छेड़छाड़ करने पर जो कैंडिडेट की शॉर्टलिस्टिंग या उसकी मेरिट में जो है यहाँ पे इफेक्ट डालेगा, तो ऐसा कोई दस्तावेज में छेड़छाड़ आप ना करें। मतलब कि मान लीजिए कि आपने क्या किया है कि कोई पेपर आपने अपलोड कर दिया है, ठीक है, अप, अपना मार्क्स अपलोड कर दिया है और उसमें गलत आपने अपलोड कर दिया, आपको आया है फिफ्टी परसेंट, आप गलती से सिक्सटी कर दिए, फिफ्टी वन कर दिए, ये गलतियाँ नहीं होनी चाहिए। अगली चीज़, परीक्षा के संचालन में गड़बड़ी कराने की नीयत से जानबूझकर जो है आपने जो स्टैंडर्ड है, मतलब घड़ी है नहीं ले जाना है, इस प्रकार की चीज़ें आप लेके चले गए हैं, तो इसमें आपको प्रॉब्लम आ सकती हैं। उसके बाद जो कंप्यूटर नेटवर्क है उसको आप हैक करने की कोशिश कर रहे हैं तो भी ये आपको दिक्कत करेंगी, ये तो समझ ही रहे हैं आप। एग्ज़ाम में घपला करने की नीयत से कैंडिडेट के सीटिंग अरेंजमेंट, ठीक है, मान लीजिए आपको दिया गया है कहीं पे बैठने के लिए, आप कहीं बैठ गए हैं तो आप फंस जाएंगे। अगली चीज़, पब्लिक एग्ज़ाम अथॉरिटी या सर्विस प्रोवाइडर या किसी भी सरकारी एजेंसी से संबंधित लोगों को धमकाने। आप मान लीजिए कोई एजेंसी को धमका रहे हैं, आप कोई ऐसा Jssc को धमका रहे हैं यदि JSSC एग्ज़ाम ले रही है, या कोई इस प्रकार की चीज़ें आप सेंट्रल एजेंसी को एग्ज़ाम ले रही हैं, तो आप ऐसा ना करें। उसके बाद पैसे ऐंठने की बात होगी तो उस कंडीशन में भी आपको यहाँ पे फंस सकते हैं। फर्जी परीक्षा कराने में ये एडमिट कार्ड कट ऑफ जो है लेटर जारी करने में, तो इतना तो आप समझ गए होंगे कि क्या चीज़ें हैं। तो आपको गड़बड़ी नहीं करनी है, सावधान रहना है, ठीक है। कोई भी आस पास में यदि कोई मान लीजिए पुर्चा दिख रहा है तो इसको आप परीक्षा जो नियंत्रक होंगे उनको, या वहाँ पे आपको जो भी निरीक्षक दिख रहे हैं उनको ज़रूर इसके लिए सूचित करिएगा। तो अब हम बात कर लेते हैं कौन से एग्ज़ाम में ये यहाँ पे वैलिड होगी। देखिए, सेंट्रल लेवल की जितनी भी एग्ज़ाम आपको देखने को मिलती है, चाहे upsc हो, ssc हो, railway हो, ठीक है, चाहे nta के द्वारा जितने भी कंप्यूटर आधारित एग्ज़ाम हैं उसमें आपको ये बिल्कुल यहाँ पे दिखेंगी कि वो अप्लाई यहाँ पे होने वाली है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.